दोस्तों, सत्रह सौ इक्यानबे में मराठा सेनाएं Tipu Sultan पर आक्रमण करने श्रीरंगापट्टनम गईं। तो दोस्तों, यहाँ पर यह समझने की ज़रूरत है कि मराठा सेनाएं हिंदू और Tipu Sultan मुसलमान, इन दोनों सेनाओं में युद्ध हुआ और ये युद्ध बिना हार जीत के ही समाप्त हो गया। मराठा सेनाएं श्रीरंगापट्टनम से वापस जा रही थीं। उनके मन में टीपू को ना हरा पाने का गुस्सा था। इसी गुस्से और क्रोध के कारण मराठा सेना ने श्रीरंगापट्टनम का मंदिर तोड़ दिया। जब इसकी जानकारी Tipu Sultan को मिली तो Tipu Sultan ने मंदिर की मरम्मत कराई। अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि मराठाओं ने मंदिर क्यों तोड़ा, अपने धर्म का अपमान करने के लिए कि Tipu Sultan का अपमान करने के लिए? और Tipu Sultan ने मंदिर की मरम्मत क्यों करवाई, हिंदू धर्म को बढ़ावा देने के लिए कि प्रजा की भावनाओं का आदर करने के लिए? आगे आप खुद समझदार हैं।